कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों को दिल्ली में प्रवेश करने की मंजूरी मिल गई है। उन्हें दिल्ली के बुराड़ी इलाके में निरंकारी मैदान में विरोध प्रदर्शन करने की अनुमति दी गई है। किसानों का एक गुट इस बात पर अड़ा है कि सरकार का कोई नुमाइंदा उनसे बॉर्डर पर आकर बात करे। दिल्ली हरियाणा के सिंघू बॉर्डर पर पंजाब के किसानों की मीटिंग जारी है। मीटिंग में यह तय किया जा रहा है कि किसान बॉर्डर से विरोध प्रदर्शन करेंगे या बुराड़ी जाकर प्रदर्शन करेंगे। फिलहाल किसान अभी बॉर्डर पर जमे हुए हैं। जो किसान दिल्ली में घुस गए थे और रामलीला मैदान पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें पुलिस ने हिरासत में लेकर बुराड़ी के निरंकारी मैदान में लाकर छोड़ दिया है। बुराड़ी के निरंकारी मैदान में पुलिस और CISF का पहरा तैनात किया गया है। आपको बता दें कि किसानों को रोके जाने पर प्रदर्शनकारियों ने पुल पर लगाए गए लोहे के बैरिकेडर्स को घग्गर नदी में फेंक दिया था, जिसके चलते अभी भी दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर भारी सुरक्षा बलों की तैनाती है, क्योंकि बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे किसानों ने सिंघू बॉर्डर पर अपना डेरा बनाए हुए हैं। कई किसान नेता आज अपना फैसला लेने वाले हैं। उनका कहना है कि हम बैठक करेंगे और आगे की रणनीति के बारे में फैसला लेंगे। वहीं कुछ किसान नेता बुराड़ी जाने के पक्ष में फैसला लेते हुए दिल्ली पहुंच रहे हैं और वे दिल्ली पहुंचकर केंद्र सरकार पर 3 कृषि कानूनों को लेकर दबाव बनाना चाहते हैं। किसान नए कृषि कानून के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं और वो दिल्ली आ रहे हैं। आखिरकार किसानों के आगे पुलिस सरकार को झुकना पड़ा है। कुछ किसान बुराड़ी के निरंकारी मैदान पर पहुंचना शुरू हो गए हैं। दिल्ली के विभिन्न प्रवेश बिंदुओं से हजारों किसानों को प्रवेश करने और उत्तरी दिल्ली के मैदान में कृषि कानूनों के खिलाफ शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन की अनुमति दी गई है। वहीं दिल्ली सरकार ने विरोध प्रदर्शन कर रहे किसानों का स्वागत अतिथि के तौर पर करते हुए उनके खाने, पीने और रहने का बंदोबस्त किया है। दिल्ली जल बोर्ड ने मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के निर्देश पर पेयजल की व्यवस्था की है। बुराड़ी के निरंकारी ग्राउंड में रात भर में उनके ठहरने और अन्य सुविधाओं की व्यवस्था की जा रही है। सुविधा पूरी हुई हो या नहीं, लेकिन आम आदमी पार्टी के पोस्टर जरूर लग चुके हैं। सड़कों और मैदानों में आम आदमी पार्टी के स्थानीय विधायकों के पोस्टर लग चुके हैं, जिसमें लिखा गया है कि देश के अन्नदाता किसानों का दिल्ली में हार्दिक स्वागत है। बहरहाल नए कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों का धरना जारी है। किसानों को दिल्ली के बुराड़ी मैदान में प्रदर्शन की इजाजत मिल गई है, लेकिन किसान अभी भी सिंघू बॉर्डर पर ही डटे हुए हैं। Bureau report, the fact India.